कंचन दूबे की मौत हो चुकी है क्या उसने आत्मत्या की थी या फिर उसे मारा गया था और कंचन की पटना में हुई मौत और हिस्ट्री शीटर ललित सैंगर के गया में हुए कतल के बीच क्या कनेक्शन था ये दो भयंकर मौतें क्या उसे एक नेकलेस की वज़ा से हुई थी या फिर इस भयंकर हत्या कांड के पीछे कोई और ही राज छुपा हुआ था मौत पानी में डूबनेस होई एंस्पेक्टर सिफ डूबनेस कोई गला घोटने की निशानी बॉड़िमें को जहर के ट्रेसिस जी नहीं हमें ऐसी कोई भी निशानिया नहीं मिली तो इस सिर्फ एक सुसाइड केस है हां सुसाइड ही लगता है अगर किसी ने धक्का नहीं दिया होते हैं मजे पहले सी डाउट था कि कंचन अब हमें जिन्दा नहीं मिलेगी यह अपने साथ अपने बेटे आरें को भी लेकर नदी करेना रही थी शायद उसे भी साथ मिलेकर डूबना चाहती होगी और बाद में मन बदल गया होगा मुंकिन है पर ऐसा करने के लिए इसके दिमागी हालत बेहर नाजुक रही होगी जी यह आपका बेटा ललीत है ना अगर इसने फिर से कोई चोरी चकारी किया तो नहीं है यह मेरा बेटा थक गई हूं मैं इससे ललीत का कत्लुआ कितना समझाया था इसे छोड़ दे ये सारे गलत का लोगों के वरतन बांच-मांच कर बेड़े से बढ़ा किया तर ये गलत का मुं में निकल गया आप कुछ बता सकती है किया वो गया किस काम से आया था वहां के जंगल में उसका मडर हुआ है मुझे नहीं पता साब मैं आखरिवार उससे एक मैना पहले मिली थी पहले भी पुलिस आई थी पुष्टाज करने के लिए कोई चोरी का केस था यहां उसके कोई दोस्त है गया है होंगे उसी के जैसे बदमाश और चोर चकार किसी दोस्त से मिली आप नहीं साब कभी किसी का उसने नाम से जिक्र किया प्राटो वो ग्रेब दिखा इनको पैचानते हैं हमने सुना तो इससे जानता है ललित सेंगर मडर हुआ इसका हां मालो मैं क्या जानता है मर्डर के बारे में कुछ नहीं मैडम मैं एक अर्षे से यहां सड़ रहा हूँ और ललित चोर कि चेन किचना बोलो घर लूटना बोलो गाड़ी यह बाइक गुड़ाना बोला ऐसे चुटके बजाते ही बाइक से यह रहे मेडम मैंने एक छोरी का बाइक खिरिदा था तब मिला था पेली बार उससे में एक तब ताजा ताजा उठाए कली बोल क्या देगा कले चेक कले चैसिस नमबर बदला इसका मैं आधा काम कभी नहीं करता मैं पीन का आड़ कर दिया है इसे अब बाब भी पेचाननी पाएगा बोल क्या लेगा इन दोनों को जानता है है हेल्मेट बने तो बंदे ही है ले उश्यारी नहीं यह दोनों । ललित के दोस्त हो सकते हैं । ॥ ॥ लो उसी नो मुझे मिलाए था लिट से बाइक के लिए कॉन सर्फराज भूए अपको सर्फराज भाइक पता नहीं पता कासेम अब जल्दी बता कौन है यह हाकिन नगर में गोदाव इसका पूरे शेयर से चोरी का माल जाता था जिसके गोदाम में आपकार एक कॉंस्टेबल अब आपकी पहर उसर्फराज भाई से और उसके गोदाम से भी एललित ने कुछ चीटिंग किया होगा सफराज भाई के साथ में तो ठुकवा दिया होगा ओ मैरम प्लीज आप मेरा नम्मर लेना सफराज भाई के सामने अपका क्या है आपको आएंगी जाएंगी मेरे को रह यह कब लिया इपने पैसे कहा से आए गंजन अब तो आप बताएंगे क्यो सी साइड किया कंचने अब मुझे बोल ते आया है क्यो मा डख एला क्यो मा डख आला अब तॉ बताहो इस ने तो बताईगे मुझे क्यों जान दि कंच्छन के पिता ने बताया कि कंच्छन तैरना नहीं जानती थी ये बात तुम भी जानते थे न तो तो कि मैंने उसको धक्का दिया और कैसे और आपिस में बैटकर रिमोट कंड्रोल से देखे इंस्पेक्टर मैं अच्छे से जानता हूँ कि हमारे बीच में कुछ बचा नहीं था और साइद उसकी लाइफ में कोई और नहीं था लेकिन वो मेरे बच्चे की मा थी इतनी सारी अथी याद ही जुड़ी है मेरे साथ आपको मुझे बताने ही होगा कि उसने अपनी जान क्यों ली या अगर किसी ने मारा तो किसने मारा वह यह को नहीं ललिच सेंगर मुझे जवाब चाहिए जिस तरह एक जूट को बार बार बोलने से जूट सच नहीं हो जाता उसी तरह एक गुनेगार के चीखने चिलाने से वह बेगुना नहीं हो जाता हमसे जवाब चाहिए हमारे किसी सवाल का जवाब है तुमारे पास हमारी बीवी के पास वो नेकलेस कहां से आज नहीं पता तुम्हारे बीवी का एक हिस्ट्री शिट्रे से क्नेक्षन हैं नहीं पता और तुम्हारी पत्मी ने सीसाइट किया या भी थावित नहीं हुआ और नहीं लली सेंगर का मड़। हम यहां बैठके तुम्हारी पत्मी के रिष्टों का पोस्ट माटम करें और हमारे पोस्ट माटम में तुम्हें क्लिंचिट नहीं मिली है हमारे अपका इंसस्पेक्ट अभी भी तुम ही है और तुम्हें के लगते हैं तुम यहां कर बार बार चीखो के चिलाओगे बिचारे पते की एक्टिंग करोगे तो हमें लगे कि तुम बेगना हो आत्मत्या करने वाले इंसान के दिमाग में क्या चल रहा होता है किसी का कतल करने चले इंसान के दिमाग में क्या चल रहा होता है ज्यादातर किसी भी संगीन जुर्म का अतीद से नाता होता है कभी पीड़ित के अतीद से तो कभी कातल के अतीद से जुर्म करने से पहले समझदारी और होश की लकीर पार होती है और इनसान एक अजीब किस्म की मधोशी और पागलपन की थुंद में घर जाता है लेकिन जुर्म होने के बाद जब उसके मकसद का विशलेशन होता है, उसे एनलाइस किया जाता है, तो पाया जाता है कि कारण बहुत छोटा था और उस जुर्म को बढ़ी आसानी से टाला जा सकता था। पर एक ऐसा ख्याल भी मन में आता है कि क्या मुझरिम का दिमाग इस बात पर एक बार भी विचार नहीं करता है कि वो एक खतरनाक अंधी गली में दाखिल होने जा रहा है। सलाम साव लों सलाम मेडम जी क्या लेंगे आप सर फराज भाई पता चलाई होगा लली सेंगर का पार आटोर साब कली ख़बर विला तो आप भी ख़बर पहुँचा देते हम तक कि सुभारी किस ने दी और किस ने ली अरे साब अपना काम तो माल खरेदना और माल बेशना ह बिल्कुल सीधा गाँ दूसरों का माल चोरी करना सीधा काम कब से हो गया है इस दूसरे किसका क्या है जिसको रेखो वो एक दूसरे की चीज चुराने में लगा हुआ है यहां कोई दूसरा फरिष्टा नहीं है परसर अपना ज्यान अपने पास रखो और सीधे सीधे चंदन है हाँ यह चंदन वातो है पक्का है और सरी दूसरी बाइक परना यह कमल पाठाग है इन तीनों का गिरह हुआ करता था चंदन लई तो हुजे कमल का बाइक चोड़ो अडगेर थी इंगे खास्यत था चल कमल होजा शुरू पर नाल यह मुड़ो ऑ कमला शड़ो यह चंदन लड़ी एक करता दो हाय छो हुआ तो हुआ tbers्ववर यहागेर बाइक यह चंदना मुझे तो सदी दोनों लग रहे हैं चंदन मातो और कमल पाठा का मिलेंगे यह लोग मैडम मैं दो सिर्फ आम खाता हूँ एड़ी इंद नमबर दो दोनों का सफ्राज फोन पर बात ही नहीं होती ऐसे आमने सामने लेकिन अभी हम तुमने सामने करें एक बात याद रखो इस सेंगर का मुर्डर एक औरत की मौस से जुड़ा है अब यह सुसाइड भी हो सकती है कतल भी हो सकता है कंचन दूबे हां कंचन दूबे मैं कि सब्सक्राइब बात नहीं आ रही है कि साला जिस बात नहीं को है वह अब तक आप लोगों पास कैसे नहीं पहुची कैसे खबर अ आप साम गोनो अरे साब भी कंचन दूबे का वीडियो फैल गया था का कहते हैं वाइरल हो गया था शुटाइड का वीडियो नहीं इस पास बहुत जल्द पता चलता है कि इस वीडियो के अलावा कंचन के और भी वीडियोज अडल्ट वेबसाइट्स और सोशल मीडिया पर वाइरल हुए था कंचन का परिवार सुन पड़ गया किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि कंचन की जिंदगी का एक ये पहलू भी है कुल मिलाकर पांच वीडियोज ट्रेस हुए जिनमें कंचन अश्लील अंग प्रदर्शन कर रही थी और ये वीडियोज अडल्ट वीडियोज देखने वालों की बिरादरी में काफी मशूर हो गए थे और ये बिरादरी लाखों करोडों में है सर क्या ये कंचन के सुसाइट करने का कारण हो सकता है लेकिन वीडियोज में वो कैमरे में देख रही है मतलब साफ है सर ये वीडियोज उसने खुद मनाये सबढ़ दस्ती या अंजाने में बनी वीडियोज नहीं है कि ये कंचन किसी रेकट में शामिल थे और ये वीडियोज इतने अर्से से सर्कुलेट हो रहे हैं और हम याप पता चल रहा है सर ये सिर्फ एक थ्योरी है मेरी कि क्या कैसे हुआ होगा बहुरो नितिर विशाल ने कहा था कि वो कंचन का पीछा कर रहा है विशाल ने कंचन को लली सिंगर के साथ अफ्यार करते हुए देखा होगा और फिर विशाल को इन वीडियो के बारे में पता चलाओगा जो कंचन पैसो के लिए कर रहे हैं ताकि वो अपने जेवर खरीदने के शौक को पूरा कर सके और विशाल ने ललीट को ट्रेस किया होगा पता करने के लिए कि उसके सातीदार कौन है हो सकते ललीट बचना नहीं चाहिए लगिन काम पटना में नहीं होना चाहिए कहीं बार जाके खितम करना विशाल ने ललीट को मरवाया गया में आठ जुलाई को पर उसी दिन कंचन अपने बेटे आरेन को लेके बिजार का ठीक हूँगे सब विशाल को पता चल गया होगा कि आज जुलाई को ललीट और कंचन के भागने का प्लान है तो उसने ललीट को गया में मरवा दिया और यहां किसी और को बलाया होगा कंचन को नदी में धखिल ने करी विशाल तो जानते ही होगा ना सर कंचन को नदी की तरफ लेगे उस्ता पेटा सो रहा था अगर वो चीखती चिलाती तो चायवालालाट हो जाता अगरी की कंचन की मौत में उसके पती विशाल का हाथ रहागा उसके पती विशाल नहीं कंचन को सुसाइड करने के लिए मजबूर किया होगा पर क्यों वजा क्य रही होगी क्या ये वाइरल वीडियो से और जिस दिन कंचन विदार गटी गई उसे दिन कंचन के प्रेमी ललित का गया में कतल हो गया प्रेमी क्या वाकिन में प्रेमी थे सर ये बात तो मुझे भी खटक रही है एक पढ़ी लिखी बड़े बिजनसमेन की बेटी एक अए ललेट सेंगर जैसे हिस्टी शीटर के साथ उसका क्या कनेक्शन हो सकता है वो भी अफेर और सही रही बात इन वीडियोस की तो वीडियोस में तो वो कहीं भी किसी तरह के दबाव में नहीं दिख रही है अभी वीडियो अपलोड कहां से हुए उस source का पता चलेगा तो लेने के देने फड़ गए है अच्छा खासा काम धंदा छोड़ कर दुनिया भर में भागे भागे फिर रहे है अब एक कुछ तो बोल मेरे पास रोकड़ा खतम हो रहा है ललीत को मरना ही था हो गया तो अब तो बता दे क्यों मारा ललीत को सही तो था हम तीनों के बीच में दोस्ति के घातेर तेरा साथ दिया लेकिन अब तू मुझी से सब छुपा रहा है और ललीत को मरके खुश तो तू भी नहीं परशान है कई तूने ललीत को मारने की सुपारी तो नहीं ले रखी थी देख तुने सुपारी ली तो ली लेकिन उसका यह इससा मेरा युगनता है ब्लेक्मेल कर रहा है मुझे अब मैं क्या तुझे ब्लेक्मेल करूँगा एक इधाली के तो चट्टे बट्टे है दोनों लेकिन मैं बस सच जानना चाहता हूं यार कि क्योट होका ललित को या किसी, किसी ने मरवाया उसे तेरे जरीए देख, अब तक तो सिर्फ हम छोड़ थे लेकिन आप, खूनी हो गए विशाल, क्या तुम इन वीडियोस के बारे में जानते थे? दिपिका अगर मुझे पता होता तो तुम्हें नहीं बताता कंचन से नहीं पूशता कभी तुम से ये सवाल बूछना तो नहीं चाहते थी लेकिन लेकिन जानना चाहती हो न कि क्या मैंने कंचन का खून किया और उस लरीच सेंगर का भी विशाल, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है तुम इस से कभी कुछ नहीं कर सकते कुछ भी हुआ है उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है नहीं देपिका मैं जिंदेगे भर अपने आपको माफ नहीं कर पाऊंगा मैंने कभी कंचन को जाना ही नहीं यह विडियो यह चोरी की जोल्री सब मेरे ही घर में कंचन कहां उलजी हुई थी सच सच कहूं तो इस टाइम पर साइबर सेल इतना लोड़ेड है ना कि कुछ नहीं बता सकते हैं फिर भी कोशिश कर जल्दी करने की सब बैक लॉग देखिए इतनी सारी कंपनीज हैं इतनी सारी इंवेस्टिकेशन हैं ओनलाइन धंकी ओनलाइन हरास्मेंट एवरिधिंग इस लेकिन एक पॉसिबिलिटी है मैं ट्राइ कर सकता हूं सर बट सर टाइम लगेगा उसके लिए मुझे जल्दी चाहिए रमेश तू कर सकता है देख किसी भी तरीके से मुझे इन वीडियो का सोर्स पता करके दे ओके सर आल ट्राइब कंचन की मौत का राज जानने के लिए औ और आखिर में जब जुर्म का मकसद सामने आया तो सब के होश उड़ गए मुझे मालू मैं मैडम कि मेरा बेटा कमल गलत काम होगी था उसे कई बार पुलिस ने उठाया था और कोई नंबर है उसका नहीं मैडम बस यही इक नंबर है अर्शा जी उसका ये नंबर पिछले चैन्दन से मंद है हमें कमल का अभी वाला नंबर चाहिए अब मैं कहा से लाओ अभी का नंबर मुझे तो यह भी नहीं पता है कि वो कहा है क्या कर रहा है वो जिंदा है भी कि नहीं साहब डो मैने पहले दो दिन के लिए आया था चंदन लेकिए मुटर के समय वांटेट है चंदने और उसके दोस्त कम्हल को माल दिया है कम्हलों ललत तो उसके साथिधार थे साभ और इन तेम की बीछ में क्या हुआ थे, आ बता सकती है और वह और जिसके पारे में आप पूंच रहे जो ग्लूर मुझे कुछ सॉन नी मालुम साभ और चंदन के बारे में तो मुझे दूसरे लोगों से पता चलता है कि हर तीन मेhने में वो जेल में रहता है अभी का है वो? कहां जा सकता है? मुझे नहीं मालूम साब कई मेहनों से ना तो उसका फोन आया है साब ना तो वो घर आया है ये चंदन में तो ये कमल पाठक छाप लो दोनों चेरे दिमाग में और ढूनना शुरू करो नालंदा पटना गया बेगु सराय जहां जहां अपने बंदे सब को काम पर लगा दो सरकारी नाम 10,000 रुपे मेरी तरफ से अलग लेकिन ये दोनों चाहिए समझे इन में से कोई है? नहीं सर्थ ये आदमी शायदी सोरत के साथ आया हो? नहीं सर्थ, मैंने इने पहले कभी नहीं देखा है पुलिस ललित सेंगर के कतल के संदेग्द चंदन और कमल की खोज पूरे जोर शोर से कर रही थी और चुकि अब ये माना जा रहा था कि कंचन और ललित के बीच रिष्टा था investigation team ये पता करने की कोशिश में थी कि कंचन और ललित कहां मिलते थे विशाख से भी कड़ी पूचताच की गई ये पता करने के लिए किंचन का पीछा करते वक्त कि तुमारह स्ट्रा गुस्सां और चेट्च यह पता नहीं से पता नहीं साथ किया हो और ना ही बता चलेगा कर लेदेद यह उसकी और टालug नश्टर्च यह नहीं रहा हूं थो प्रमचlor को अपने बटी के साथ रहना। insult इतनी गंदगी फेल गई है उससे बचाना है, कुछ को संभालना है, आगे बढ़ना है और कंचन? कंचन तो ओपस आई गी निये और इसे भी मुझे कुछ नहीं पता दरना और जिसे मैं अपनी बीबी समझता था, उतो बढ़ अचनभी से लगने लगी आखिरो इन सब चीजों में पड़ी कैसे क्यों पड़ी इस क्यू का जवाब मिलने से ही अब ये केस हाल होगा और इस क्यू का क्या जवाब होने वाला carrots मुझे तो कुछ नहीं पता असका पिछा किया कुछ नहीं मिला उसका एक क्रिमिनल के साथ अफेयर चल रहा था जिसके बारे में ना मुझे पता था ना उसकी फैमिली को उसकता उसका एक और फोन भी होगा पता नहीं क्या क्या सामने आएगा मुझे कुछ और पता नहीं करना है इंस्पेक्टर मैं ठग गया हूँ अब को यह आदमी और यह व्रत हां आया थे यहां कभी यह दोनों तो नहीं पर यह आधमी और यह वॉरत यह दोनों जुरूर आते tim करि 550 यह और है कंचन दूबे Vic कर याद्मियों आत्या तो यह दोनीं हां तो यह थीले हुशत है अन्ड़ोर इस नामवां से यही दोनों थे इनका एक सेट पेटरन था पहले लड़का आएगा कमरा लेगा कमरे में जाकर बैठेगा फिर घंटे बाद यह और उस कमरे में जाते थी यह इतने रेगुलर आते थे कि इन दोनों का चेहरा मेरे दिमाग में छप गया था और जैसे यह और आती थी मुझे मालू पढ़ जाता था कि यह उस बंदे के कमरे में ही जाएगी रतन साब मुझे इस बंदे का नंबर चाहिए होता तो अभी दे देता लाठोर साब हमें नंबर उंबर लेने की कभी जरोती नहीं पड़ी और किसको पता था कि यह कान होने वाला है अपने यहां सब शांती से होता है आए कमरा लिया और निगल पड़े कोई खुल खराब ह इतने समय से ललीत और कंचन सोच रहे थे पर अब केस पूरा उलट गया है और यह लॉच का मैनेजर रतन अब हमें बता रहे है इस रतन को भी मालूम था कंचन के बारे में उसने भी वीडियो दिखा था लेकिन उसे यह मालूम नहीं था कि चंदन क्रिमिनल है इतना उत पक वो भी इन तीनों ने मिलकर की थी और उस चोरी की लूट में जो नेकलिस था वो कंचन के पास पहुंचा शायद उसी नेकलिस में हमारे केस का तोड है कितना सुन्दर है मानो तुम्हारे लिए बनाओ आज से तुम्हारा लगता है कि कोई बड़ा हाथ मार है ऐसा ही समुझ मेडम कमल अपनी मां से मिलने आया है एक सेकेंड के लिए नजर मत हठाना पंकच हम तुरंट पहुंच रहे कि तोड़ दो थो तोड़ दो यह रोख को अट एक सब्सक्राइब करूद लेकिन मुझे शरेड़ निकल गया साथ लगी को मानने की प्लानिंग में शामिल ता साथ लेकिन गोड़ा में नहीं दुआया था उसे जिफ चंदन ने ठोका साथ चंदन ने क्यों थोका उसने कार ने लड़ित को क्यों ठोका मुझे सच में पता साथ काहां से ठाक लाया है यह कच्रा मेरे किसी काम का नहीं है वहीं ठोक देते और लवार इस डिक्लेर कर देते सौरी सर अभी कर देते हैं ठोकेश तो मेडम एक लड़की के पटाली शैंचा समझर आपने आपको तुरह वापिस गंचन को बीच में लाय तो भाड़ कर फिट दूगा दालब तुरह एक चन्न एंचोड उसे और बंद कर अपनी दम्कियों के डाय दो बादी और कौन है एक जिसके लिए कुटों इसे लड़े हो यहां पर अफरेल में दिवाली हो गई अपनी मैंने काया तना को घर मालावाल होगा उपर से बिल्डिंग की सिक्योरिटी थंडी लो रहे अपना अपना हिस्सा पकड़ो यह तेरा लालित और यह बाई चन्दन तेरा और यह मेरा निय अपने जेवर जाकर मा को देते हैं या बात है भाई लड़की का नाम तो वता उसके नाम से तेरा क्या काम बें लोग दूनों दूर रहो उससे यह मेरा नीजी माम लाए अभी अभी लड़की के चक्कर में क्या गें खतम करेंगे अपनी बराबर के इस्सेधार है यार अम अभई तो बोल रहा था मैं बेलाबर के इससे जारे इसने मिला दे क्या जाता तिरा अधाना अधिक लोग उसके पैर में दिख रहा है तू आगे से उसके साद एसा मजाक मत करना चलू टप और हाथ मिला इससे में मिला रहा आथ इससे अरे हूट यार गोली मार लड़ाई क अपने मुझे मत निकाला है कुछ चीजें दोस्ती और काम के परे होती है गल्ती हो गया है नहीं करूं आगे से लालित ने चंदन से माफी भी मांगी थी साप लेकिन चंदन ने उसे माफ नहीं किया उसके अंदर के गुस्सा मतलब आप बबूला हुए जाना था साब वो य जानता नहीं थी को ने कंचल बंचल तेकिन अभी समझ में आया लालित ने माफी तो मांग ली थी फिर उसे ठोकने जासा क्या हुआ था और इस और इस ओरत ने भी सुसाइड कर लिया सच बोल रहा हूं मैडम मुझे आज तक पताने है कारण बस चंदन ने बोला और मैंने म मतलब दोके से यां बुलाओं और फिर ठोक दें बिशाल इमाख ठिकाने पर है तेरा बचपन से अंगिनत बार कभी तेरी जान बचाई है मैंने कभी खाल चार बार जेल जा जुकाओ तुझे बचाने के लिए जब जब तुझे ज़रूरत पड़ी अपने हिस्से की लूट तुझे दे दी कभी कुछ जताया नहीं आज एक मदद मांग रहा हूं मना मत करना देख तेरे ले जान भी दे सकता हूं चंदन ये तुझ जानता है लेकिन मुझे काराण तो बता क्यों ढोकना है ललित को वो उस दिन के जगड़े को लेकर अब उसने माफी मांगी तो थी तुझसे देख भाई अपनी टीम सही है बे बहुत बड़ा धोका किया ललित ने मेरे साथ बस अब और सवाल मत पूछ बोल साथ देगा या नहीं लेकिन क्या धोका या ना ठीके जो तुझाएगा वही होगा तेरे ले कुछ भी यार ललित बिना कोई शक किये गया आया और हम उसे प्लान बनाने के बहाने गया के जंगल में लेके गए अहां भी बताओं क्या प्लान है उसके बाद हम काफी दिन तक बेगु सरहाय में छूपे रहे हैं साथ लेकिन मुझे मुझे सरेंडर करना था साथ आपकी मदद करना था सरकारी गवह बनना ना था बड़े दूर की सोच रहा है चल एक एक करम आगे बढ़ाते हैं बोल करna जाता न तो चंदन का पता बोल ललत확रक एकिना कंचनदूमे से जुडा हुआ था लेकिन कंचण दूमे की आत्मत्याका कारण क्या थाитесь ने ऐसा क्या करceptions कर दिया था कि चंदनमयन उसे जान से मार तया मकद्या इससे पहले चंदन पुलिस की हाथ लगता साइबरक्राम गुट जाब रामेश, डिटेल्स बता, आईप अड्रस है, 123.12347.47193, वीडियो इस कौन्स इंस्ट्रुमेंट से अप्लोड हुए, मोबाइल नवर है, 444-098-276. वीडियो अप्लोडिंग के लिए इस्तमाल किया गया नमबर, अब पुलिस के हाथ लगा एक फूस सुबूत था इस केस में, ये केस आखरकार अपने अंजाम तक पहुंचने जा रहा था, और दूसरी और एक टीम चंदन महतों तक पहुंच रही थी, क्या है वे, लेलित को क्यों आ रहे चंदन, उसने कंचन के साथ कुछ किया था, बोलना क्यों मारा, तो इत्ता बढ़िया मुबाइल तो है, क्यों बेचना है, बस बोर हो गया है, अब तो मेरको देदे, पंदरा अजार मिल रहे है इसके, पंदरा, अभे फेंक मत, चल तू बारा में ले ले, सुनना, दोस्तिवाला डिस्काउंट, दस, चल रख ले, अग अच्छा खासा तो एधर हो मॉइल, मस्ते यार, बोला था, बोला था, इसके साथ मत खेल ला, दोका किया लालित ने मेरे साथ, बहुत गंदा दोका किया, उसकी वज़े से, कंचन ने सुसाइड कर ली, क्या दोका किया, कंचन ने अपनी जान क्यों दे, सर, जिस नंबर से वीडियोज अपलोड हुए थे, वो क्राकडाउन हो गया, ललित सेंगर का था, एक गलती होई से, और उस कमीने ने मेरे पीट में खंजर भोग दिया, कंचन ने अपनी जान ले ली, मैं कहा था उससे ऐसा मत करना, मैं सब ठीक कर दूँगा, अगर उसने मेरे बात नी सुनी एक गलती से, एक भूल, कितना सुन्दर है, मानो तुम्हारे ले ही बनाओ, आज से तुम्हारा, मत्ता है कि कोई बड़ा हाथ मार है, ऐसा ही समझ लो, चुनो अब यह नेकलेस ठीक से प्रहन कर देखाओ, और सिर्फ नेकलेस, और कुछ भी नहीं, साले, अब समझ में आया है, पेंडेन राला नेकलेस किसके लिए लेके गया दो, किसके लिए लेके गया दो भी, वाहू लाली पॉप है तुमारी गर्फर्ण, साले तिर को बोला था, उसको बीच में मतला, अब मैं हिस्सा थोड़ीना मांग रहा हूँ, मैं तो तारीफ कर साला लल तुम कंचन से का और कैसे मिले एक साल पहले, आटो, आटो, रोके, रोके, जी आप मुझे गिर्धर नमगर तक ड्रॉप कर देंगे प्लीज, एक्चली कोई आटो ने मेल रहा है, जी बैठिये, थांक यू, चलिए, उसने सिर्फ महुले तक लिफ मांगी थी, मैंने उसे घर के दरवाजे तक छोड़ा, हमा जान बूचकर मैं दूसरे दिन दोबारा, उसी जगा, उसी वक्त पहुचा, मेरा अंदाजा सही निकला, हमारे बीच कुछ था, कुछ खास तो एक सातवी फेल चोर, और कंचन एक पड़ी लिखी शादी सिदार, एक बच्चे की माँ, उसे तेरे बारे में पता था, तो क्या है? दो लोगों के बीच जब कुछ खास होता है न साथ, वे सातवी फेल बार भी पास ये सम माईने ने रखता है मैंने कंचन से कभी कुछ खुपाया लिए, उसने भी कभी हैतराज नहीं किया, हम बस मिलते थे, एक दूसरे को पसंद करते थे, और ये लो मेरी साथ सोती उसलिए पैसे दे रहे हो? क्यार से तवफा दे रहा हूँ, कुछ अच्छा खरीद लोग मेले सच में दे रहे हूँ, जूप मूट का तौफा तो मैं किसी को देता नहीं कहां डाका डाला, एक बाएक उठा कर बेज दू कल और दो उठाने वाले, परसों मिलते हैं यही पे, शाड़े ग्यारा बजे तब और पैसे होंगी मेरे पास, तुमारे लिए पती शक नहीं करता, नहीं, तू खुश तो मैं खुश, हम ऐसी रहेंगे वर उस कमी ले लिए लित ने घुमारे दुनिया उजार दी, वर कंचन को बरबाद कर दिये मुझे भी, हाथ पर ले ले मोबाईल है, इसमें थोड़े नहीं वीडियो हूँ, तो ट्रांसफर कर दिया मैंने, वो जो भी वीडियो है सारे के सारे डिलीट कर दी, ये मेरे और कंचन का नीजी मामला है, कंचन, भाई वह तो दिल दिमाग आप तो पूरे अंगंग में क्याइख हुआ हुआ है, क्या हुआ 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 है टिल्दृब हैंग अलिए परे घ्नाफ अरुआइख के ये ज़ी ज़्मामल कुर्ण 115- arise Cas надे आफ तो मीजा पहु बढ़काय या मैंने नहीं किया यह लागा लोगा ने देख लिया पूरे इंटेमें पर शाहिद करोड़ोंने यह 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 उस लेलिक का तान है तुम्हारा पार्टना लेलिक हां क्या वी शरम यह है अबारे प्राइवेट विडियो से साथ शेयर करते हुए नहीं कंचन मैंने कोई विडियो उसके साथ शेयर में किया उसमें मुझसे मेरा मुबाई खरीद लिया गलती से तुम्हारे विडियो दूसमें रह गाय थे उसे मुझसे बदला ने ना है इसले यह घटिया हरकत कर रहा है वो मैं तो मरुआ दो के जंदर मैं बर्वाद हो गई आज वी तो कर मेरे पती विश असमा मेरे रिष्टेदार सब देखेंगे और शाय थोड़े दूसमा मेरे रिष्टेदार सब देखेंगे और शाय थोड़े दूसमा मेरे विडियो नहीं देखेंगे रिखा दिया विडियो तुम्हारे तुम्हारे कुशी के लिए मैंने तुम्हारे कुशी के लिए मैंने सब मेरी भूल के वज़े से हुआ है जो तुम फिकर में करूँ मैं सब ठीक कर दूँगा कैसे ठीक करोगे? हाँ? कैसे ठीक करोगे? मज़ा है अज़ा है इस सारो में देश्ट रिंटर्टेक पे है हजारो करोनों लोगों ने देखके अज़ा है पता है कावा का सेफ कियोंगे डाउनलोड करके तुम रो मुझे करीका ने छोड़ा है अब मेरे पस सुसाहिर करने कहला बाद को चारा ने बच्छा मैं कंचन असा मत मोलो असा मत तुमें तुहरे कोई गलती नहीं है कंचन गलती सर्फ मेरी ही थी मेरी गलती थी कि मुझे तुमसे अफैर नहीं करना चाहिए था ये गलती थी मेरी मुझे उन विडियो के लिए तुम्हें ना करना चाहिए था अब कुछ दिया सकता सब बरबाद हो गया नहीं कंचन सब गदब हो गया क्या करएं। आत्स बबहाद़ा शुका हाई यहारे वो कंचन तेडि मेने ऊसी पल्सोंचलिया था लली तब नहीं जियेगा। उसने सारी लकीरे पार कर दी थी भर की नहीं ता उसे जी नेकर शुब 30 को बरबाद कर दिया। मैंने ललित को मार दिया, इसका मुझे कोई अफसोस नहीं हूँ, अब भी नहीं है, उसको मारने के बाद जब मैं पटना लोटा तब पता चला कि कंचन गाया दे, पिर सुना कि उसने अपनी जान ले, उसकी कोई गलती नहीं थी सर, मैंने वो वीडियो बनाये थे, गलती मेरी मैं उने डिलिट करना भूल गया था, और वो वीडियो मैंने अपने लिए बनाये थे, सर, किसी और के लिए नहीं, उस ललित को ऐसी घटिया हरकत नहीं करनी चाहिए, कंचन ने अपने बेटे आर्यन को भी साथ लेकर दूबने का प्लैन बनाया होगा, और एन मोंके पर हिम प्लैन नहीं जोटा पाई होगे सर, सोचा होगा मासूं बच्चे को क्यों मार रहा है, आखरी गड़ी में अपने पती से शाइदी बात करना चाहती होगी, उसे सब कुछ बताना चाहती होगी, अपने दिल हलका करना चाहती होगी, इसलिए उस चाहए वाले की मोबाल से ट् किया चाहती हुए बच्चे को मार अग्या सकती, आके ले जाओ, कंचन के दिल ओ-दुमाग में क्या चल ला था, यह यहाप कोई नहीं जान पाईगा क्या क questionnaire बिटा मैं खिला दूसे है क्यों क्यों कंचन को ऐसे चले जाना था उस दिन दोपेर में कंचन ने मुझे कॉल किया था उस शायवाले के फोन से काश मैश का फोन उठा ले था शायद वो मुझे सब कुछ बता देती शायद मैं वहाँ वहाँ समय से पहुँच जाता शायद उसे खुद खुशी करने से रोख पाता शायद उसे घर ले आता चंदन महतो और कमल पाठक को आईपीसी की धारा 302 के तहट कतल के इलसा में गिरफतार किया गया है और केस अभी ट्राइल पर आना बाकि है कभी कभी इंसानी दिमाग के अंदर की विडम बनाओं और भावनाओं को भापना पेहद मुश्किल होता है कंचन ने अपनी मर्जी से चंदन के साथ रिष्टा बनाया और अपनी मर्जी से ही उसे वो वीडियो भी बनाने दिये और चंदन भी इस रिष्टे की कदर करता था वो कंचन को दिल से चाहता था अब सवाल ये है कि क्या ये दोनों इस बात से अंजान थे कि उनके रिष्टे का कोई भवश्य नहीं है उसे कोई सामाजिक या कानूनी मान्यता नहीं मिल सकती उसी तरह क्या वो इस बात से भी अंजान थी कि इस तरह के private videos बनाने में एक बहुत ही serious खत्रा रहता है और एक सवाल उठता है जब कोई इनसान अपनी परिस्तिती और अपने स्वभाव के बिलकुल विपरीत कोई चीज छुपके करता है तो क्या वो चीज एक ना एक दिन किसी ना किसी तरीके से सब के सामने आ ही जाती अब इस case को ही लीजिए चंदन की गलती के कारण और चंदन और ललित के जगड़े की वज़ा से कंचन और चंदन का अवैद रिष्टा रोशनी में आया साथ ही videos viral होने की वज़ा से कंचन की गर्मा की धजजियां उड़ गई और इसी वज़ा से चंदन आपे से बाहर हो गया और उसने ललित का कतल कर दिया पर क्या इस कतल से problem हल हुई उसी तरह कंचन का suicide दरसल कितना फिजूल था कंचन अपने जजबात को अपने डर को अपनी शर्म को समेट कर एक बार अपने पती से बात तो कर सकती थी अपने माबाब को पुलिस को confidence में ले सकती थी ये मुश्किल जरूर है लेकिन नामुम्किन नहीं है जितना की उस वक्त लगता है मोबाइल फोन्स और उन में लगे कैमराज ने आज हर इनसान को एक फोटाग्राफर और फिल्मेकर बनने का मौका दे दिया है साथ ही अपनी सबसे प्राइविट फीलिंग्स और इच्छाओं को विक्त करने का जरिया भी बन गया है लेकिन इंटरनेट और मुबाइल को अपने बेडरूम में लाने वाले सभी लोगों को उसमें छिपे एक इनहेरंट रिस्क फैक्टर यानिके सुभावे खत्रे को ध्यान में रखकर सतर्क रहना चाहिए और सभी साबधानियों का पालन करना चाहिए अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी एक और नए केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें, सुरक्षित रहें जै सुरक्स सुरक्स कि गग य हो